Q7. Hasan buys two kinds of cloth material for his cool uniform. Shirt material that cost him Rs. 50 per meter and trouser material that cost him Rs. 90 per meter. यानि कि Hasan दो तरह के cloth के material खरीदा है, इसके ओर uniform के लिए. और देखो, shirt के लिए जो उसने material खरीदा है, वो उसको Rs. 50 per meter, यानि कि 1 meter के लिए उसे किते रुपीज देने पड़े हैं? Rs. 50. सेम इसी तरह से trouser के लिए उसने किते रुपीज दे हैं? 1 meter के trouser थोड़ा सा महगा है और उसके हैं Rs. 90 per meter. For every 2 meter of trouser material, he buys 3 meter of the shirt material. वो क्या करता है? हर एक 2 meter, जो अगर वो 2 meter के trouser लेता है, यानि कि trouser उसने खरीदा है 2 meter, तो उसके साथ pairing के लिए वो shirt जरूर लेता है और वो लेता है 3 meter की. समझ में आई ही बात? चलो ठीक है. He sells the material at 12% and 10% profit respectively, यानि कि 12% तो वो trouser को sale करता है, और 10% वो shirt की sale करता है, इतने profit पर. His total sale is Rs. 36,660. How much trouser material did he buy? कितना उसने buy करा? तो सबसे पहले हम देखेंगे कि let the cloth bought by hasan for trouser 2x. तो 2x उसने suppose हमें तो पता नहीं, हमें पता है बस trouser के लिए वो 2 meter खरीदा है. तो हमने मान लिया कि वो कितने meter खरीद रहा है? 2x meter खरीदा है. तो हमने उसको 2x meter लेट करा. ओके? तो देखो. Then the cloth bought by hasan for shirt is, shirt के लिए वो क्या लेता है? 3x meter ले लेता है. अब क्योंकि हमें पता है कि उसने trouser का 1 meter कितने रुपेज का खरीदा है? उसने 1 meter खरीदा है. पहले trouser नहीं, पहले shirt लेते हैं. उसने shirt को 1 meter कितने रुपीज की खरीदी है? 50 रुपीज की. ओके? अब अगर मैं आपको बोलूँ 4 meter shirt कितने रुपीज की आएगी? तो आप क् हमने shirt को कितना लेट करा? हमने shirt को लेट करा है. कहांगी shirt 3x meter. 3x meter करा है न? तो इसलिए shirt की cost find करने के लिए हम इसे 50 से multiply करेंगे. तो रुपीज 150x आ गए shirt की cost. ओके? अंदाजे से. Now, cost price of 2x meter trouser cloth at. अब cloth उसने trouser के लिए कितना खरीदा है? 2x meter खरीदा है. ओके? और cost कितनी और trouser की? 1 meter की 90 है. तो total कितनी cost होई? 90 into 2x याने की 180 रुपीज. आप देखो. सबसे पहली condition उसने दी थी कि shirt जो उसने sale करी है, उसने 12% profit पे करी है. तो हमारे लिए फॉर्मुला होता है, cost price into 100 plus profit percent upon 100. ये फॉर्मुला. तो आपको याद करना पड़ेगा, this is selling price. Selling price fine करने के लिए. cost price into 100 plus profit percent upon 100. तो ये याद करना है, बार बार लिखना है, बार बार लिखना है, दस बार लिखोगे तो याद हो जाएगा. Don't worry. अब cost price, सबसे पहले हम किसका निकाल रहे है? shirt का. और shirt का cost price आया कितना था? 150. देखो, 150X आया था. तो हमने 150X लिखा, और 100 plus profit इसमें कितना है? 12% यानि कि 12 divided by 100. तो 150X into 112 upon 100. और जैसे हम इसको calculate करते हैं, 0 से तो 0 गया. 5 से 3 कटा, ये कटा और ये कटा. अब इस 2 से 2 5 जा 10, 2 6 जा 12. Now 3 6 जा 18, 3 5 जा 10 और 1, 3 5 जा 15 और 1, 16. तो हमारी cost आई, total cost, selling price जो आई, selling price of shirt. Shirt हमारा बनता है, rupees 168X. Now the profit on the cloth of trouser. Trouser पे हमें कितने percent का profit हो रहा है? 10% का. अब हम selling price of, किसके निकालेंगे? Trouser की. तो trouser की selling price के लिए भी formula सेम होगा, cost price into 100 plus profit percent upon 100? Okay. तो cost price इसकी है 180X, 100 plus 10, 110 upon 100. 0 से, ये 0 गया, ये 0 से, ये 0 गया. यानि कि 18 को, 18 को 11 से multiply करेंगे, तो answer क्या आएगा? Answer आएगा 198X. X को नहीं भूलना, 18X. चलो. अब according to the question, total cost, total उसकी selling कितने है? 36,600. अब देखो हमने जो निकाली shirt की और trouser की cost, 198 और 168. 168 तो है shirt की selling price और trouser की selling price है 198. दोनों को add करा, आया 36,660 तो उसकी total selling थी और ये आगया 366X. तो X की value आई, इसको हम cut कर देंगे और cut करने पर हमारा जो answer आएगा, 100 plus something आएगा. तो क्योंकि ये meter है, meter का मतलब हम इसकी length find कर रहे हैं, तो we should take in round figure. Thus the cloth bought by Hasan for trouser is 2 into 100.16 meter. So, तो we have got total in round is 200 meter. तो हमने कितना कपड़ा खरीदा? यानि कि Hasan ने कितना कपड़ा खरीदा? 200 meter खरीदा. अब देखो, इसी question से मिलता हुआ, एक practice question ये दिया हुआ है. आप इसको solve करो और check करो, क्या आपका answer सही आता है या नहीं आता है? आपका answer सही आता है. आपका answer सही आता है. सpoundी 24. सुने कingज मिलें harvest. अपका answer सही आता है. आपका ये आता है. आता है. तो हम स्वकाते है, आता है. आता है ये, का आता है, येम स्जकते है. का दो आताओ मैं? आता है. आता है. झाल झाल